क्या आप किसी लड़के या लड़की को इम्प्रेस करना चाहते हो? By playing four chords with your first finger only index finger okay so आपने सही सुना। तो ये वीडियो पे अगर आप आए हो तो कुछ तगड़ा ही लेके जाओगे। तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे चार कॉर्ड्स बताने वाला हूँ जो कि सिर्फ़ एक फिंगर की मदद से प्ले कर पाओगे। हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल में। नया सीखने आए हो, कुछ तगड़ा सीखने आए हो तो ये सही जगह है। जस्ट बने रहो वीडियो के साथ। चार से पाँच मिनट का वीडियो है, थोड़ा सा समय निकाल लो अपना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और लाइक कर देना वीडियो को। तो पहला कॉर्ड है सी कॉर्ड। सी कॉर्ड बहुत लोगों ने ऐसे सीखा था, राइट? बट वो तो ठीक ही है, लेकिन मैंने बोला कि एक फिंगर, राइट? सो आपको क्या करना है, you have to put your index finger on first fret second string. ये तीन नोट आपको प्ले करने हैं। बाकी के ऊपर के जो तीन स्ट्रिंग्स है, जो कि ई, ए और डी है, उनको आपको प्ले नहीं करना है, वो रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है, क्रॉस्ड, ठीक है। और डायग्राम आपको इधर मिल जाएगा, आप लोग इजीली उसको कनेक्ट कर पाएँगे। तो ये है आपका first chord C chord. Second chord क्या है? सेकेंड कॉर्ड है आपका जी। आप अपना थर्ड फिंगर थर्ड फ्रेट के फ़र्स्ट स्ट्रिंग में प्लेस कर लो। डी स्ट्रिंग से बाकी के नीचे के सारे स्ट्रिंग प्ले करो तो वो आपका जी कॉर्ड बन जाएगा। ऊपर के दो स्ट्रिंग अगेन रिस्ट्रिक्टेड है, नहीं बजाना है। Third chord is E minor. E minor शायद बहुत लोगों को पता होता है, लेकिन वो ऐसे बजाते, ये तो ठीक है ही, मैंने बोला एक फिंगर, राइट? सो आपको सेकेंड फ्रेट फोर्थ स्ट्रिंग में आपका सेकेंड फिंगर रखना है और उसी स्ट्रिंग से, डी स्ट्रिंग से, फोर्थ स्ट्रिंग से नीचे तक प्ले करना है, ठीक है। यह है आपका E minor. Last chord A minor. आपको थोड़ी सी मेहनत और कसरत करनी पड़ेगी, आगे आके इधर तक आना पड़ेगा। फिफ्थ फ्रेट में एक ही फिंगर से, इंडेक्स फिंगर से तीनों स्ट्रिंग्स को पकड़ना है, G string, B string and last E string, bottom E string, okay. ऊपर के तीन स्ट्रिंग्स को प्ले नहीं करना है, ऐसे। This is A minor. अच्छा, आप लोग सोच रहे होंगे कि ये क्या है भाई, इतना इजी सा कुछ गाना सिखाते, टफ सिखाते। आप लोगों को कभी जेलेसी होती है कि कोई इधर का बजा के चला जा रहा है अच्छा सा, या फिर कोई इधर बजा ले रहा है, मैं इधर ही अटका हुआ हूँ। तो क्यों टेंशन लेते हो यार कि उन लोगों के बजाने से आपका कुछ फर्क नहीं पड़ता है ना। आप पहले इन सब चीज़ों से सीख लो, उसके बाद आपका भी ग्रो होगा अच्छे से। जैसे कि भगवत गीता में कहा गया है, यदृच्छा लाभ संतुष्टो द्वंद्वातीतो विमत्सरः समः सिद्ध वसिद्धो च कृत्वापि न निबध्यते। 4.22 भगवत गीता। सो यदृच्छा लाभ संतुष्टो, आपको छोटे से चीज़ से संतुष्ट होना चाहिए, है ना। द्वंद्वतीत विमत्सरः, आपको कोई कॉन्फ्लिक्ट, द्वंद्व और विमत्सरः, ईर्षा, किसी और से जेलसी नहीं रखनी चाहिए। समः सिद्ध वसिद्धो च, सिद्ध वसिद्धो मीन्स सक्सेस एंड डिफीट। क्या फर्क पड़ता है यार, अभी तो हम लोगों ने शुरू ही नहीं किया, तो सक्सेस क्या डिफीट क्या, है ना। च कृत्वापि न निबध्यते, तो जो लोग इन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं देते, जस्ट लर्निंग पे फोकस करते हैं, वो लोग इन सब चीज़ों से अटैच नहीं होते, वो लोग सक्सेस पाते हैं अल्टीमेटली। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ये चारों कॉर्ड्स को प्ले करके देखो कि ईजी है यार, कोई एफर्ट नहीं है। एक फिंगर से, एक दो तीन, कोई भी तीन फिंगर से यूज़ कर लो, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और जिसको इम्प्रेस करना चाहो कर लो, और बहुत सारे बॉलीवुड सॉन्ग्स, टॉलीवुड सॉन्ग्स आप लोग प्ले कर सकते हो। तो मैं ये वीडियो ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करूँगा, ये बहुत ईजी सा ट्यूटोरियल था। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ में आया होगा। और एक बात, अगर आपको और डीप में जानना है और अच्छे से जानना है तो मेरे क्लासेस ओपन है। आ, आप लोग मुझे मेरे Instagram handle या फिर Facebook पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर मेल कर सकते हो, मेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। आ, वहाँ पे आप dm कीजिए, मैं आपको सारे डिटेल्स बता दूंगा, fees, how to connect with me, like what is the mode of class through which, like किससे मैं लेता हूँ class, Zoom, Skype and all. Okay, next lesson तक के लिए गुड बाय, खुदा हाफिज़, जय हिंद।